नमस्कार, देख रहे हैं Punjab Kesari और मैं हूं आपके साथ रिंकी बत्रा। डब्ल्यूएफआई के पूर्व प्रमुख Brijbhushan Sharan Singh और बीजेपी के सांसद की आज मुश्किलें बढ़ सकती हैं। बता दें, राउज एवेन्यू Court में Wrestlers Protest में आज उनके आरोप तय करने पर बहस होगी। बता दें, वो Court में पहुंच चुके हैं और सुबह ये जो कह सकते हैं कि इसमें आज बहस आरोपों पर होनी है। ये तय होगा कि ये आरोप जो लगाए गए हैं वो सिद्ध होते हैं या नहीं होते। केसरगंज से ये सांसद हैं। साथ ही रेसलर्स का जो प्रोटेस्ट था तकरीबन चौंतीस से अड़तीस दिन तक जंतर मंतर के साथ साथ अलग अलग जगह पर भी चला था। खासतौर पर ये जंतर मंतर पर ही इसका केंद्र रहा था। लेकिन अगर बात करें Wrestlers Protest की तो काफी बड़ा मुद्दा नेशनल इंटरनेशनल लेवल पर बन गया था। अब बड़ी खबर इससे जुड़ी हुई ये आ रही है कि केसरगंज से सांसद Brijbhushan Sharan Singh की मुश्किलें और बढ़ सकती हैं, क्योंकि नौ, दस और ग्यारह अगस्त को इस मामले में आरोप तय करने पर जो बहस है वो Court में होनी है। बता दें, इससे पहले सुनवाई जो है अट्ठाईस जुलाई को Court द्वारा Brijbhushan को व्यक्तिगत पेशी से एक दिन की छूट दी गई थी। इसके साथ ही जो डब्ल्यूएफआई के पूर्व प्रमुख के सहायक सचिव हैं विनोद तोमर, उसकी भी आपको तस्वीरें दिखाना चाहेंगे। ये वो विनोद तोमर हैं। इन दोनों पर जो है आरोप सिद्ध हुए थे। नौ, दस, ग्यारह अगस्त की तारीख जो है वो तय की गई है। तस्वीरें आपको फिलहाल विनोद तोमर की अपने फोन स्क्रीन पर नजर आ रही होंगी। Brijbhushan की ओर से जो वकील पेश हुए थे उनका नाम राजीव मोहन है। आरोपों पर बहस के लिए Court ने नौ, दस, ग्यारह की तारीख तय की है। दोनों पर अलग अलग धाराओं में केस दर्ज है। विनोद तोमर पर जिन जिन धाराओं में केस दर्ज है वो मैं आपको बताना चाहूंगी। दोनों पर फिलहाल तीन सौ चौवन, तीन सौ चौवन ए, तीन सौ चौवन डी ये Brijbhushan Sharan Singh पर इन इन धाराओं में है। और अगर विनोद तोमर की बात करें तो आईपीसी की धारा एक सौ नौ जिसमें उकसाने वाला अधिकारी, तीन सौ चौवन जिसमें महिला की गरिमा को ठेस पहुंचाने के इरादे से हमला या आपराधिक बल, तीन सौ चौवन ए जिसमें यौन उत्पीड़न शामिल है और पाँच सौ छह जिसमें आपराधिक धमकी है। ये सारे आरोप जो है विनोद तोमर पर लगे गए हैं, लगाए गए हैं छह महिला पहलवानों द्वारा, जिनमें एक बालिग पहलवान भी शामिल थी। जंतर मंतर पर ये पूरा प्रोटेस्ट जो था वो चला था। उस प्रोटेस्ट की आपको फाइल फुटेज फुटेज जो है वो दिखाना चाहेंगे, जिसमें खास तौर पर bajrangpunia, sakshimalik और vineshphogat शामिल थी और sakshimalik के पति सत्यव्रत काद्यान भी आपको फिलहाल तस्वीरों में नजर आ रहे होंगे। साथ ही आपको ये बता दें कि खास तौर पर ये केंद्र जंतर मंतर पर रहा था तब तक जब तक दिल्ली पुलिस ने पहलवानों के तंबू जंतर मंतर से नहीं उखाड़ दिए थे। हालांकि ये विवादों के घेरे में तब भी आए थे जब हरिद्वार में ये अपने मेडल्स को बहाने के लिए गए थे। लेकिन खासतौर पर इधर देखने वाली बात अभी ये है कि राउज एवेन्यू Court में फिलहाल मामला जो है चल रहा है और कन्नाट पैलेस पुलिस स्टेशन में जो एफआईआर दर्ज की गई है उनमें छह पहलवानों द्वारा यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया गया है। हालांकि फिलहाल इसकी पुष्टि अभी नहीं की जा सकती। ये देखिए, ये आपको तस्वीरें नजर आ रही हैं फिलहाल, जिसमें Brijbhushan Sharan Singh पर जो भी आपराधिक इतिहास था ये पहलवानों द्वारा ही लिखा गया था, जिनमें अलग-अलग थानों में बृजभूषण के खिलाफ जो जो आपराधिक मामले दर्ज थे उन उनकी ये रिपोर्ट जो है पहलवानों द्वारा ही दी गई थी। अब देखिए, देखने वाली बात ये होगी कि जो आरोप एक हजार बयासी चार्जशीट में दिल्ली पुलिस द्वारा दाखिल किए गए हैं उनकी कितनी सच्चाई है। तीन दिन इस पर बहस राउज एवेन्यू Court में छेड़ी जानी है, जिसके बाद खासतौर पर यह देखने वाली बात होगी कि क्या आरोप सिद्ध होते हैं, क्या आरोप तय किए जाते हैं Brijbhushan Sharan Singh के खिलाफ। हालांकि तीन सौ चौवन, तीन सौ चौवन ए, तीन सौ चौवन डी में मामला बृजभूषण के खिलाफ दर्ज है और बता दें कि वो डब्ल्यूएफआई के पूर्व प्रमुख रह चुके हैं। अभी फिलहाल इलेक्शंस नहीं हुए हैं और साथ ही आपको ये बता दें कि पहलवानों की अगर अब की स्थिति की बात करें तो वो एशियन गेम्स में भाग लेने के लिए खासतौर पर अपनी प्रैक्टिस में जोर दे रहे हैं और फॉरेन में, विदेश में जाकर कह सकते हैं कि विदेश में, विदेश धरती पर जाकर विदेशी कोच के साथ वो ट्रेनिंग भी ले रहे हैं। ये आपको फिलहाल बिल्कुल एक्सक्लूसिव फुटेज नजर आ रही होगी। बृजभूषण Court में पहुंच चुके हैं और इसके बाद देखने वाली बात ये होगी कि क्या फैसला Court द्वारा दिया जाता है, क्या बहस जो है दोनों पक्षों द्वारा इस मामले में छेड़ी जाती है। हालांकि दोनों तरफ से जो वकील है वो मैं आपको बता देती हूँ। अगर Brijbhushan Sharan Singh की बात करें तो उनके वकील राजीव मोहन हैं, जिन्होंने ये कहा है कि दिल्ली पुलिस से प्राप्त दस्तावेजों और चार्जशीट का सत्यापन पूरा हो गया था 28 जुलाई को। दस्तावेज, उन्होंने ये भी आगे कहा था कि दस्तावेजों की बेहतर प्रतियां भी मांगी गई है। आशा करते हैं कि अब तक तो उनको वो प्रतियां मिल ही चुकी होंगी। साथ ही 20 जुलाई को इससे पहले जब Court ने इनको बृजभूषण को और विनोद तोमर को बुलाया था तो दोनों आरोपितों को नियमित जमानत दे दी गई थी। इसके बाद आज इनकी Court में पेशी हुई है। अब देखने वाली बात ये होगी कि क्या आरोप Court द्वारा इस मामले में सिद्ध किए जाते हैं। के आरोप तय करने पर बहस होगी। बता दें वो Court में पहुंच चुके हैं और सुबह ये जो कह सकते हैं कि इसमें आज बहस आरोपों पर होनी है। ये तय होगा कि ये आरोप जो लगाए गए हैं वो सिद्ध होते हैं या नहीं होते। केसरगंज से ये सांसद हैं। साथ ही रेसलर्स का जो प्रोटेस्ट था तकरीबन 34 से 38 दिन तक जंतर मंतर के साथ साथ अलग अलग जगह पर भी चला था। खासतौर पर ये जंतर मंतर पर ही इसका केंद्र रहा था। लेकिन अगर बात करें Wrestlers Protest की तो काफी बड़ा मुद्दा नेशनल इंटरनेशनल लेवल पर बन गया था। अब बड़ी खबर इससे जुड़ी हुई ये आ रही है कि केसरगंज से सांसद Brijbhushan Sharan Singh की मुश्किलें और बढ़ सकती हैं, क्योंकि 9, 10 और 11 अगस्त को इस मामले में आरोप तय करने पर जो बहस है वो Court में होनी है। बता दें इससे पहले सुनवाई जो है 28 जुलाई को Court द्वारा बृजभूषण को व्यक्तिगत पेशी से एक दिन की छूट दी गई थी। इसके साथ ही जो डब्ल्यूएफआई के पूर्व प्रमुख के सहायक सचिव हैं विनोद तोमर, उसकी भी आपको तस्वीरें दिखाना चाहेंगे। ये वो विनोद तोमर हैं, इन दोनों पर जो है आरोप सिद्ध हुए थे। 9, 10, 11 अगस्त की तारीख जो है वो तय की गई है। तस्वीरें आपको फिलहाल विनोद तोमर की अपने फोन स्क्रीन पर नजर आ रही होंगी। बृजभूषण की ओर से जो वकील पेश हुए थे उनका नाम राजीव मोहन है। आरोपों पर बहस के लिए Court ने 9, 10, 11 की तारीख तय की है। दोनों पर अलग-अलग धाराओं में केस दर्ज है। विनोद तोमर पर जिन जिन धाराओं में केस दर्ज है वो मैं आपको बताना चाहूंगी। दोनों पर फिलहाल तीन सौ चौवन, तीन सौ चौवन ए, तीन सौ चौवन डी ये Brijbhushan Sharan Singh पर इन इन धाराओं में है। और अगर विनोद तोमर की बात करें तो आईपीसी की धारा 109 जिसमें उकसाने वाला अधिकारी, तीन सौ चौवन जिसमें महिला की गरिमा को ठेस पहुंचाने के इरादे से हमला या आपराधिक बल, तीन सौ चौवन ए जिसमें यौन उत्पीड़न शामिल है और 506 जिसमें आपराधिक धमकी है। ये सारे आरोप जो है विनोद तोमर पर लगे गए हैं, लगाए गए हैं छह महिला पहलवानों द्वारा, जिनमें एक बालिग पहलवान भी शामिल थी। जंतर मंतर पर ये पूरा प्रोटेस्ट जो था वो चला था। उस प्रोटेस्ट की आपको फाइल फुटेज, फुटेज जो है वो दिखाना चाहेंगे, जिसमें खास तौर पर bajrangpunia, sakshimalik और vineshphogat शामिल थी और साक्षी मलिक के पति सत्यव्रत काद्यान भी आपको फिलहाल तस्वीरों में नजर आ रहे होंगे। साथ ही आपको ये बता दें कि खास तौर पर ये केंद्र जंतर मंतर पर रहा था तब तक जब तक दिल्ली पुलिस ने पहलवानों के तंबू जंतर मंतर से नहीं उखाड़ दिए थे। हालांकि ये विवादों के घेरे में तब भी आए थे जब हरिद्वार में ये अपने मेडल्स को बहाने के लिए गए थे। लेकिन खासतौर पर इधर देखने वाली बात अभी ये है कि राउज एवेन्यू Court में फिलहाल मामला जो है चल रहा है और कन्नाट पैलेस पुलिस स्टेशन में जो एफआईआर दर्ज की गई है उनमें छह पहलवानों द्वारा यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया गया है। हालांकि फिलहाल इसकी पुष्टि अभी नहीं की जा सकती। ये देखिए, ये आपको तस्वीरें नजर आ रही हैं फिलहाल, जिसमें Brijbhushan Sharan Singh पर जो भी आपराधिक इतिहास था ये पहलवानों द्वारा ही लिखा गया था, जिनमें अलग-अलग थानों में बृजभूषण के खिलाफ जो जो आपराधिक मामले दर्ज थे उन उनकी ये रिपोर्ट जो है पहलवानों द्वारा ही दी गई थी। अब देखिए, देखने वाली बात ये होगी कि जो आरोप एक हजार बयासी चार्जशीट में दिल्ली पुलिस द्वारा दाखिल किए गए हैं उनकी कितनी सच्चाई है। तीन दिन इस पर बहस राउज एवेन्यू Court में छेड़ी जानी है, जिसके बाद खासतौर पर यह देखने वाली बात होगी कि क्या आरोप सिद्ध होते हैं, क्या आरोप तय किए जाते हैं Brijbhushan Sharan Singh के खिलाफ। हालांकि तीन सौ चौवन, तीन सौ चौवन ए, तीन सौ चौवन डी में मामला Brijbhushan के खिलाफ दर्ज है और बता दें कि वो डब्ल्यूएफआई के पूर्व प्रमुख रह चुके हैं। अभी फिलहाल इलेक्शंस नहीं हुए हैं और साथ ही आपको ये बता दें कि पहलवानों की अगर अब की स्थिति की बात करें तो वो एशियन गेम्स में भाग लेने के लिए खासतौर पर अपनी प्रैक्टिस में जोर दे रहे हैं और फॉरेन में, विदेश में जाकर कह सकते हैं कि विदेश में, विदेश धरती पर जाकर विदेशी कोच के साथ वो ट्रेनिंग भी ले रहे हैं। ये आपको फिलहाल बिल्कुल एक्सक्लूसिव फुटेज नजर आ रही होगी। Brijbhushan Court में पहुंच चुके हैं और इसके बाद देखने वाली बात यह होगी कि क्या फैसला Court द्वारा दिया जाता है, क्या बहस जो है दोनों पक्षों द्वारा इस मामले में छेड़ी जाती है। हालांकि दोनों तरफ से जो वकील है वो मैं आपको बता देती हूँ। अगर Brijbhushan Sharan Singh की बात करें तो उनके वकील राजीव मोहन हैं, जिन्होंने ये कहा है कि दिल्ली पुलिस से प्राप्त दस्तावेजों और चार्जशीट का सत्यापन पूरा हो गया था अट्ठाईस जुलाई को। दस्तावेज, उन्होंने ये भी आगे कहा था कि दस्तावेजों की बेहतर प्रति अभी मांगी गई है। आशा करते हैं कि अब तक तो उनको वो।